Hello everyone, welcome to my YouTube channel Avnish sir. आज की इस वीडियो में हम लोग कंसेप्ट देखने वाले हैं Principle Of Mathematical Induction का। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि Principle Of Mathematical Induction क्या होता है और उसके बाद इसी वीडियो में एक उससे रिलेटेड क्वेश्चन को भी देखने वाले हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चैप्टर का नेम है Principle Of Mathematical Induction. क्या बोलता है सो देखिए, बोल रहा है कि suppose P N be a given statement involving the natural number n, यानी पी एन जो है आपको एक स्टेटमेंट दिया रहेगा जिसमें एन का मतलब यानी एन जो रहेगा उसको आप क्या मान के चलेंगे तो नेचुरल नंबर सच डैट। उसके बाद क्या बोल रहा कि पी वन इज ट्रू. सबसे पहले आपको क्या चेक करना होगा कि पी वन जो है सही है। फिर उसके बाद बोल रहा है कि and P K plus one true is P K plus one is true whenever P K is true, यानी पी के प्लस वन तब सही होगा जब पी के सही होगा, then P N is true for all n belongs to natural number. इसके बाद तो हम दिखा पाएंगे कि पी एन जो है सही है एन के सभी नेचुरल नंबर वैल्यू के लिए, ठीक है। तो अभी स्टेटमेंट तो, तो आपको ज़्यादा समझ में नहीं आया होगा, एक क्वेश्चन को आप देखिए फिर ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर हो पाएगा। क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है कि using the principle of mathematical induction prove that one plus two plus three plus four plus dash dash plus n equal <coughs> one by two into n into n plus one, इसी को हमको प्रूव करना है। तो आइए इसका प्रूव करते हैं, थोड़ा कंसंट्रेट होकर देखिएगा। सबसे पहले लिखते हैं सपोज जो गिवन स्टेटमेंट है इसको हम पी एन मान लेते हैं, तो लिखते हैं suppose P N be a given statement, यानी जो दिया हुआ स्टेटमेंट है इसको हम क्या मान लेते हैं तो पी एन मान लेते हैं। तो लिखेंगे therefore P N such that, इस पूरे को लिखेंगे अब one plus two plus three plus four plus dash dash plus n equal one by two into n n plus one. तो देखिए सबसे पहले हमको दिखाना था कि पी वन ट्रू है। पी वन ट्रू का मतलब हुआ कि जैसे देख रहे हैं ना first term second term third term ऐसे करके टर्म चल रहा है, ठीक है। तो पी वन जब हम लेंगे, जब एन के जगह वन लेंगे तो इसका मतलब इधर से पहला टर्म को लेना है, ठीक है। और इधर क्या करना है, इधर तो एक ही है सबके बदले में, मतलब सबका सम एक ही है, तो इधर हम एन के जगह पे वन पुट करेंगे और फिर दिखाएंगे कि एल एच एस किसके इक्वल है तो आर एच एस के, और उतना दिखा देंगे तो मेरा पी वन जो है ट्रू हो जाएगा। तो इसलिए हम सबसे पहले लिखते हैं we put n equal to one. तो जब एन इक्वल टू वन दिखाएंगे तो इसका मतलब एल एच एस में पहला टर्म, तो एल एच एस में पहला टर्म कौन है तो वन है। संजोग से यहाँ वन लिए वन आ गया, कोई ज़रूरी नहीं है, कुछ और भी हो सकता है। तो एल एच एस जो है आपका कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। आर एच एस का बात करते हैं तो आर एच एस तो सबके सम के बदले एक ही टर्म दिया हुआ है, तो इसमें एन के जगह वन पुट करना होगा, one by two into one into one plus one, तो वन प्लस वन टू हो जाएगा, बाई टू कटेगा, यानी क्या बचेगा यहाँ भी तो वन, यानी एल एच एस किसके इक्वल आ गया तो आर एच एस के। कहेंगे since एल एच एस इक्वल है आर एच एस के, इसका मतलब है कि पी वन ट्रू आ गया, यानी पी वन इज ट्रू. जब पी वन ट्रू दिखा दिए तो हमको क्या दिखाना है कि P K plus one is true whenever P K is true, यानी पी के प्लस वन सही कब है, जब पी के सही है। तो पी के सही है ऐसा तो कहीं क्वेश्चन में दिख नहीं रहा, तो इसलिए हम खुद से पहले सपोज करेंगे कि पी के सही है, यानी यहाँ से लिखेंगे हम suppose P K be true, हम ऐसा मान करके चलते हैं कि पी के जो है ट्रू है। तो क्वेश्चन में पी एन को ट्रू दिखाना था, ठीक है। तो पी के को जब हम ट्रू मान लिए तो जहाँ जहाँ इसमें एन दिख रहा है वहाँ वहाँ आप क्या दिखेगा, तो के दिखेगा। यानी अब इस चीज़ को हम लिखेंगे P K such that one plus two plus three plus four plus dash dash, यहाँ एन है ना, तो एन की जगह अब क्या दिखेगा, तो के इक्वल हो जाएगा वन बाई टू एन है यानी यहाँ के आ जाएगा, फिर यहाँ एन है यानी के प्लस वन। चूँकि हमने पी के को सही माना और पी के को सही मानने का मतलब कि जहाँ जहाँ एन अब दिख रहा है वहाँ आप क्या दिखेगा, तो के दिखेगा। अब इसके बाद हमको क्या करना है, पी के को सही मानने के बाद पी के प्लस वन को सही दिखाना, पी के को सही मानने के बाद पी के प्लस वन को सही दिखाना। तो देखिए इसमें जो नंबर ऑफ टर्म का बात करते हैं तो यहाँ से यहाँ तक टोटल के टर्म है। अब हमको क्या लेकर के चलना होगा, तो के प्लस वन टर्म को लेकर चलना होगा। यानी ऐसा समझिए कि जिस पैटर्न पे ही दिया हुआ इसी पैटर्न पे एक टर्म को और बढ़ा करके हमको इसको लिख देना है। तो इसके लिए क्या लिखेंगे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, one plus two plus three plus four plus dash dash plus K है, एक टर्म को और बढ़ाना है। तो देखिए पहले यहाँ वन है, फिर एक बढ़ गया टू, फिर एक बढ़ गया थ्री, एक एक करके बढ़ रहा है ना। तो यहाँ के है, एक टर्म को हमको बढ़ा देना है, यानी अब हम अगला टर्म क्या लिखेंगे, तो के प्लस वन लिखेंगे। अब थोड़ा कंसंट्रेट होइएगा, one plus two plus three plus four plus dash dash plus K, यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू मेरे पास अवेलेबल है, कितना है, तो one by two into K into K plus one, आई क्या है एक्स्ट्रा में, तो के प्लस वन। इस वैल्यू को जो हम पुट किए हैं इसमें इक्वेशन वन का हेल्प लिए हैं, इसलिए यहाँ से लिखेंगे हम फ्रॉम वन। अब देखिए आपको क्या दिखाना है, फर्स्ट में तो आपको दिखाना था कि पी वन इज ट्रू, जो कि हमने दिखा दिया। सेकंड में दिखाना है कि P K plus one is true whenever P K is true, यानी जब पी के सही है तो पी के प्लस वन भी सही होना चाहिए। तो पी के को सही हम मान लिए और आगे अब हम पी के प्लस वन को सही दिखाने की तरफ बढ़ रहे हैं। तो सही दिखाने के लिए क्या करना होगा, तो सबसे पहले बोल रहे हैं कि इसमें जितना टर्म दिख रहा है उसको एक टर्म बढ़ा दिए, यानी के प्लस वन तक ले गए। अब इसके बाद हमको क्या लाना होगा, तो ये जो आर एच एस दिख रहा है ना, one by two into K into K plus one, तो जहाँ के दिख रहा है वहाँ हमको अब के प्लस वन लाना होगा, क्योंकि पी के के लिए सही है और हमको पी के प्लस वन के लिए सही लाना है। तो इसके लिए यानी इसको सॉल्व करके वन बाई टू इंटू जहाँ के दिख रहा है वहाँ के प्लस वन लाना होगा, फिर इस के के जगह के प्लस वन, एक प्लस वन पहले से है, यानी फाइनली समझिए ना कि यहाँ के प्लस टू आ जाएगा। वही काम पे हम आगे बढ़ेंगे। तो इसके लिए क्या करते हैं, दोनों में से के प्लस वन को कॉमन कर लेते हैं।
दोनों में से के प्लस वन को कॉमन कर लेते हैं तो यहाँ से बचेगा आपका ई वन बाई टू के, यानी इसको लिखा जा सकता है के बाई टू प्लस यहाँ से क्या बचेगा तो वन, यानी आगे बढ़ाते हैं तो के प्लस वन बाई वन कर सकते हैं तो वन टू का एलसीएम आपका टू हो जाएगा, टू से टू में डिवाइड कीजिएगा वन, वन से के में तो के प्लस, फिर टू में वन से डिवाइड कीजिएगा टू, टू वन जा क्या हो जाएगा टू, यानी फाइनली इसको सजा करके हम लिख रहे हैं तो वन बाई टू हो जाएगा into k plus one into k plus two, यानी इसको लिखा जा सकता है one by two into k plus one into जो के प्लस टू है इसको हम लिख सकते हैं के प्लस वन प्लस वन। थोड़ा अब कंसंट्रेट होइए और देखिए यहाँ पे वन बाई टू है तो वन बाई टू है, जहाँ के है वहाँ आप क्या दिख रहा है तो के प्लस वन दिख रहा है, फिर ये के प्लस वन है तो के के जगह के प्लस वन और फिर प्लस वन करके अलग आ गया। यानी आप यहाँ से सीधे यहाँ आपको इतना ही सोचना है कि जहाँ के था वहाँ अब के प्लस वन आ जाएगा, बाकी जगह जैसे है वैसे रह जाएगा। तो जब इतना आ गया इसका मतलब है ये आपको इंडिकेट कर रहा है कि पी के प्लस वन अब सही हो चुका है। यानी इसके बाद हम लिखेंगे यहाँ से therefore P k plus one is true, यानी अब पी के प्लस वन क्या हो गया, सही हो गया। अब हम लिखेंगे दज, हमको क्या क्या मिला तो फर्स्ट में मिला कि पी वन इज ट्रू, ये हमको मिल चुका है। और हमको सेकंड में क्या मिला कि P k plus one is true whenever P k is true, therefore by principle of mathematical induction, principle of mathematical induction से लिखेंगे वी गेट, हमको पी वन सही मिल गया। पी वन सही मिलने का मतलब क्या हमको दिखाना था तो one plus two plus three plus four plus dash dash plus n equal one by two into n into n plus one, n belongs to natural है, इसको हमने प्रूव कर लिया। ठीक है, यानी Principle Of Mathematical Induction से किसी भी नेचर, किसी भी स्टेटमेंट को प्रूव करना है जिस स्टेटमेंट में नेचुरल नंबर का इन्वॉल्वमेंट है, तो इसके लिए सबसे पहले आपको पी वन ट्रू दिखाना होगा और उसके बाद आपको पी के प्लस वन ट्रू दिखाना है, लेकिन कब, जब पी के को ट्रू मान लेना है तब। तो इसी प्रोसेस को फॉलो करके आप जो है उस स्टेटमेंट को सही दिखा सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में हम लोग एक ही प्रॉब्लम को देखे हैं, आगे इसका हम प्लेलिस्ट बना देंगे, उस प्लेलिस्ट में जाकर के आप और भी क्वेश्चंस को देख सकते हैं। आशा करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा, पॉसिबल है तो शेयर भी कीजिएगा, और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। मिलेंगे अगले वीडियो में, थैंक यू।